मुझे आपसे सवाल पूछने में बड़ा भय महसूस हो रहा है, आ, कहीं मेरी बात बुरी ना लगे। सर, जब आप इतनी बड़ी पोस्ट पे थे तब आपको ये समाज कल्याण की बात क्यों नहीं याद आई? सेवानिवृत्त के बाद में सर मुहिम चला रहे हैं आप, आखिर क्या कारण है सर ऐसा?
देखिए, आप, आपकी बात बिल्कुल जायज़ है और मैं समझता हूँ कि आपको किसी पर कोई भय नहीं होना चाहिए। ये डेमोक्रेसी है, आपको सवाल पूछने का हक है और हक ही नहीं, आपको पूरा अधिकार है। कहीं न कहीं जो है मैं गलत हो सकता हूँ, हो सकता है मुझसे गलती हो, मैं उसको स्वीकार करता हूँ, मैं मुझे करने में कोई है नहीं। लेकिन और पाकिस्तान बनाने वाले, मैं बता दूँ आपको, ये कहने को अपरेंटली जो जिन्ना ने और मुस्लिम ने बनाया, लेकिन उसके साथ साथ मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि हिंदू महासभा और उस ज़माने के तमाम लीडर्स भी उतने ही जिम्मेदार हैं जितना कि जिन्ना है। आप
मेरे साथ में हैं पूर्व डीजीपी आदरणीय MW अंसारी साहब, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के एक गेस्ट हाउस में हैं। सर से मिलने का मौका मिला। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद मनोज जी, धन्यवाद।
सर
मैं, मैं जो हूँ सन चौरासी बैच का हूँ, 217 में रिटायर्ड हुआ हूँ मैं, और मैं छत्तीसगढ़ से रिटायर्ड हुआ। आधी नौकरी जो है मैंने मध्य प्रदेश में की, आधी छत्तीसगढ़ में की, तो मैं छत्तीसगढ़ से रिटायर्ड हुआ हूँ, 2017 में रिटायर्ड हुआ हूँ मैं, और मेरा चौरासी का बैच है। जी मनोज जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आप लहर चल रही है, गली मोहल्ले से लेकर विधानसभा तक, लोकसभा तक बातें चल रही हैं। मेरा सवाल है सर, संविधान में आमूलचूल परिवर्तन है, इंडिया और भारत दोनों नाम दिए गए हैं संविधान में। इंडिया और भारत अंतर्राष्ट्रीय पटल पर भारत को इंडिया के नाम से जाना जाता है। कोई भी स्कीम जब जब आती है तो वह स्कीम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नाम से आती है। इस पर सर क्या कहना चाहते हैं आप?
देखिए, मैं शुरू में ये बात बता दूं कि हमारा भारत का आईन जो है, संविधान जो है सर्वोपरि है और मुल्क जो है भारत के संविधान से चलेगा, बाबा साहब के संविधान से चलेगा और किसी के विशेष जाति या वर्ग या धर्म के आइडियोलॉजी से जो है नज़रिए से नहीं चलेगा। एक बात। दूसरा जो है, भारत और इंडिया जो है ये सिनोनिमस है। ये इस तरह की बात मैं किसी को कुछ नहीं कह सकता, लेकिन इस तरह की कंट्रोवर्सी करना आज के समय, वर्तमान समय में उचित नहीं है। इंडिया को कहाँ कहाँ से आप मिटाना चाहते हैं? कोई ऐसा जगह नहीं है, पूरे वर्ल्ड में सबकी जुबान पे इंडिया रटा हुआ है। करेंसी नोट से लेके पासपोर्ट, पासपोर्ट से लेके, मतलब आपने देखा होगा कि इंडियन टीम, इंडिया की टीम, हॉकी इंडिया, मतलब हर जगह आप इंडिया इंडिया पाएंगे।
इसरो
नहीं, सभी जगह सब। मैं तो उसकी बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं उस पर कंट्रोवर्सी में नहीं जाना चाहता। मैं तो आपको ये कहना चाहता हूँ, जितनी संपत्ति या हम जितना पैसा उस पर खर्च करेंगे, माननीय प्रधानमंत्री जी ने खुद अपने कई बार भाषणों में यह बात कही है कि 80 करोड़ जनता 80 करोड़ जनता पाँच किलो चावल पे चल रही है। तो इसका मतलब हमारा 80 करोड़ 140 करोड़ की आबादी में से 80 करोड़ हमारी जनता जो है, भारतीय नागरिक जो है, पाँच किलो चावल पे ज़िंदा हैं, उनकी हमें जो है उत्थान के लिए काम करना चाहिए। तमाम इस तरह की कंट्रोवर्सी क्रिएट करने के बजाय जो है, मैं समझता हूँ कि हमको पॉवर्टी एलिवेशन के प्रोग्राम के काम करना चाहिए। हमें जो अपनी हेल्थ की सुविधा की बात करनी चाहिए। भारत और इंडिया इंडिया और भारत अपने आप में स्वर्णिमस है। बहुत से ऐसे मुल्क हैं देश हैं। आप इंग्लैंड की बात ले लीजिए, यूनाइटेड किंगडम भी उसको कहते हैं, इंग्लैंड भी कहते हैं। उसी तरह से बहुत से जो है, आप सिंपली जो है उसको अमेरिका भी कहते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका भी कहते हैं। और इसमें किसी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी या कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए जिस पे हम अपनी एनर्जी, ताकत लगा रहे हैं, अपनी धन दौलत बर्बाद कर रहे हैं, वो ठीक नहीं। आज ये एक जो है किसी भी तरह से ये देखा जाए तो नाम बदलने की जो प्रचलन हो रही है, आप नई चीज़ क्रिएट क्यों नहीं कर रहे हो? बहुत सी जगहों का नाम बदल के आप वाई वायु लूट लेना चाहते हो। देखिए, मैं बता दूं कि अभी हाल ही में जिस तरह के ये सरकार या जो चीज़ हो रहा है, ये एक विशेष वर्ग, एक विशेष धर्म, एक विशेष जाति के सिंबल्स को इस्तेमाल करना, उसके साइन को इस्तेमाल करना, उसके चिन्हों को इस्तेमाल कर किया जाता है। मैं समझता हूँ कि भारत में जितने भी धर्म, जात और क्लास है, अगर कोई भी गवर्नमेंट का अगर फंक्शन होता है तो उसमें सभी जात धर्म के उनके चिन्हों को, सिंबल को इस्तेमाल करना चाहिए, और न नहीं तो किसी भी सिंबल को इस्तेमाल ही नहीं करना चाहिए, तभी जाके ये देश जो है सेकुलर रहेगा। ये मेरा कहना है। और मैं आपको बता दूं कि जो आप कह रहे थे ना कि इंडिया भारत की कंट्रोवर्सी, ये जानबूझ के इस तरह के किया जाता है, लोगों को ध्यान भटकाने के लिए किया जा रहा है। आप जो है वन इलेक्शन वन नेशन की बात कर रहे हो, अब आप वन एजुकेशन वन नेशन की क्यों नहीं बात करते हो? एक ही प्रकार की जो है आप जो है हेल्थ सेवाएं की बात क्यों नहीं करते हो? आप जिस मुल्क में आप जो है कह रहे हो कि हमारा जो है थर्ड जो है यहाँ का जीडीपी हो जाएगा, ट्रिलियन बनाना चाहते हैं, भाई पर कैपिटा इनकम जो है आप देखो ना कि हमारी पर कैपिटा इनकम क्या है। किसी देश की खुशहाली जो है उसकी पर कैपिटा इनकम से देखी जाती है। जीडीपी और जीएनपी जो है एक बहुत लोग रिच हो गए, अदानी, अंबानी, टाटा, बिरला हमें बन गए, लेकिन आम जनता जो मैं बात करना चाहूँ तो एस सी, एस टी, दलित की क्या पोजीशन है, किसानों की क्या पोजीशन है। हम जो बात करना चाहते हैं कि भाई जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस की क्यों नहीं आप बात करते हो, ओल्ड पेंशन स्कीम की क्यों नहीं बात करते हो, आप जो है वन एजुकेशन वन जो है नेशन की क्यों नहीं बात करते हो। हमारी जो है विरोधाभास जो है एक तरह के देखा जाए, इनके पास पैसा, उनके बच्चे, आप, आप उठा के देख लीजिए पार्लियामेंट जितने भी नेता हैं उनके बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं।
और गरीब के बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं? और वो सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं, वहाँ पे टीचर ही नहीं है, आप उनको तनख्वाह ही नहीं देते हो। आप ऐसे हालात में हम लोगों को हमारा फोकस जो है गरीबी को हटाने पे होना चाहिए। हमको अपना क्वालिटी शिक्षा की बात करना चाहिए, क्वालिटी एजुकेशन, हायर एजुकेशन की बात होनी चाहिए, उस पर कोई बात नहीं करना चाहता है। और नए नए चीज़ें, नए नए नैरेटिव्स को जारी करके जो है आप धन ध्यान भटकाना चाहते हो। हमारा इश्यूज जैसा
आदरणीय डीजीपी साहब ये बेहतर बात कर रहे हैं बहुत सी, लेकिन गुलामी परंपरा बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि ये गुलामी का प्रतीक है इंडिया, उस ये प्रयास किया जा रहा है, इसमें क्या बुराई है सर? होना चाहिए, हमें भी आज़ादी है, स्वतंत्रता से जीना है, आज़ादी के साथ जीना है, अच्छा है सर, गुलामी का प्रतीक हटना चाहिए।
देखिए, आप जो है ये तमाम जो है नैरेटिव जारी किया जा रहा है, गुलामी के कैसे प्रतीक हो गया। आप जिस लाल किले से आप खड़े हुए खुद बात करते हैं और आप कह रहे हैं कि साहब ये गुलामी का प्रतीक है, ये गुलामी के प्रतीक है। अब भाई नेशन जो है, जो कॉन्सेप्ट आया है अठारह सौ सत्तावन के बाद आया है, उससे पहले तो सभी तमाम तरह के राजा रजवाड़े थे। आप, आप जो बात है, तो आप जो देखिए माननीय प्रतिनिधि जी ने कहा कि गुलामी का प्रतीक है। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, मैं आप ही के माध्यम से और तमाम नेताओं से और पार्लियामेंट के जो बैठे उनसे बात पूछ रहा हूँ मैं, गुलामी जो है ये होती कि एक ही जात धर्म के लोग क्यों गटर में क्यों घुसते हैं, वो गुलाम है ना, और दूसरे जात धर्म के लोग जो है क्यों क्यों नहीं गटर को साफ करते हैं। आज आपने को क्या किया कि जो है तमाम जगहों पे आउटसोर्स कर दिया, और आउटसोर्स करने के बाद एक ही विशेष जात धर्म के लोग जो झाड़ू लगा रहे हैं, ये गुलामी के प्रतीक है। एक गरीब बच्चा जो है जो उसका बाप भी झाड़ू लगा रहा है वो भी झाड़ू लगा रहा है, एक जो है प्यून है तो उसका बाप भी प्यून है वो भी प्यून है, ये गुलामी के प्रतीक है। गुलामी के प्रतीक चिन्ह चिन्हों से थोड़ी बात चलेगी कि भाई ये गुलामी के प्रतीक है। आप ये जो है नेता जो है गलत उन्होंने सिंबल कर, गुलामी के प्रतीक ये है, मैं बताऊं नंबर वन, हमारी गरीबी जो परंपरा जो चली आ रही है, जो गरीब है वो हमेशा से गरीब चला है, ये गुलामी है। हमारा जो वो अनपढ़ है तो हमेशा से अनपढ़ रहा रहा है, उसको जो है अच्छी क्वालिटी की, उच्च क्वालिटी की उसको शिक्षा प्रदान नहीं की जा रही है, यह गुलामी के प्रतीक है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि एक ही जात धर्म के लोग क्यों गटर साफ करते हैं? अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मैं एक ही जात धर्म के लोग जो पाँच किलो पे चावल पे क्यों रह रहे हैं? आप बद से बदतर उनकी कंडीशन क्यों हो जा रही है? आप एक तरफ से कह रहे हैं कि भाई जो है हमको ट्रिलियन में है थर्ड वर्ल्ड की तीसरे नंबर की, पाँचवें नंबर की हमें जो है इसकी जीडीपी बनानी है। आप पर कैपिटा इनकम बनाने की, बढ़ाने की क्यों नहीं बात कर रहे हैं आप? आप एजुकेशन की क्यों नहीं बात कर रहे हैं? जितनी भी चीज़ें की गई हैं वो तमाम जो है देखा जाए तो ये गुलामी के प्रतीक हैं और गुलामी की निशानी है। आज आप जो इम्पोर्टेंट बात करें, मैं आप ही के माध्यम से कह रहा हूं, मैं आपका डेमोक्रेसी जो है, क्या डेमोक्रेसी जो इंक्लूसिव डेमोक्रेसी है, क्या सोशल सोशल डेमोक्रेसी है, क्या जो है ये पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी है?
एक देखा जाए तो ये मेजोरिटेरियन डेमोक्रेसी है जो डिक्टेटरशिप की तरफ लेके जा रही है। पार्लियामेंट में 303 एक ग्रुप का, उसमें कोई भी माइनॉरिटीज का एमएलए, एमपी या मिनिस्टर नहीं है। आपके, मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूं, मैं 131 जो है पार्लियामेंट में एससी एसटी के पार्लियामेंटेरियंस हैं, एमपीज हैं, वो इस बात को क्यों नहीं उठा रहे हैं? क्योंकि उनके दिमाग में भी कहीं ना कहीं मनुवाद पूंजीवाद आ गया है और वो अपने ही जात बिरादरी के लोगों को बाबा_साहब अंबेडकर के स्कीम की उनकी बदौलत, उनके कॉन्स्टिट्यूशन के बदौलत वो आज पार्लियामेंट में पहुंचे हैं और वो बाबा साहब के संविधान को उनको दिखाई नहीं दे रहा है कि वो बदला जा रहा है। उनको आवाज़ उठानी चाहिए, उनको ये बात कहनी चाहिए कि हमारे जात बिरादरी के लोग आज भी गुलाम हैं। वो गुलामी की बात उनको आवाज़ उठानी चाहिए। इससे गुलामी प्रतीक बदलने से, चिन्ह बदलने से, नाम बदलने से गुलामी खत्म नहीं होगी। गुलामी ये है।
आदरणीय MW अंसारी साहब रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर हैं, डीजीपी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से लंबी सेवाएं दी हैं। आदरणीय सर, जब आपने लंबी सेवाएं दी तो इस दौर में छत्तीसगढ़ की बात हो, सुनने में आया है, बहुत सी बातें सुनी है समाचार पत्रों में, जो भी गरीब शोषित लोग और आदिवासी होते हैं उन्हें मध्य प्रदेश में भी बहुत ही गरीबी से नीचे की रेखा के लोगों जीवन यापन कर रहे हैं, लेकिन वहीं मोदी जी उनकी तो मदद ही कर रहे हैं सर, राशन देकर, तो इसमें क्या बुराई है बताइए? पहली सरकार भी दे रही है, पुरानी सरकारें भी दे रही हैं।
देखिए, ऐसा है कि ये जो है सब पुरानी सरकार हुए नई सरकार, दो तीन बातें हैं बता दूं मैं कि जब भी कोई आदमी अपनी आवाज़ को उठाता है, चाहे किसी की सरकार हो, तो उस पर किसी न किसी से उसको रिबेल। अब आदिवासियों की बात करते हैं, उनके साथ में लगातार इंडिपेंडेंस के बाद से, उससे पहले भी जो भी सरकारें रही हैं, कहीं ना कहीं उनका शोषण हुआ है और शोषण के नाम पे जब उन्होंने आवाज़ उठाया तो उनको नक्सलिज्म का नक्सलाइट किया गया है। यहाँ तक कि लोगों ने अपनी गलती को मानने के बजाय कि उनका आज तक आर्थिक, सामाजिक और उसके साथ साथ में शैक्षणिक उसका उत्थान क्यों नहीं हुआ है, गलती को छिपाने के लिए क्या तो नक्सलाइट उनको विचारधारा में आना चाहिए, उनको इलेक्शन लड़ना चाहिए। अरे भाई, जिसके बदन पे कपड़ा नहीं है, जिसके पेट में दाना नहीं है, जिसके बदन पे जो है लंगोट नहीं है, वो क्या आपसे संघर्ष करेगा? सरकार से जो है जिसके पास तमाम तरह के मशीनरी, उसको कैसे संघर्ष करेगा? आज भी आदिवासियों की ज़िंदगी में बहुत काफ़ी बदलाव आया है, बहुत काफ़ी उत्थान हुआ है, लेकिन जितना उनको और होना चाहिए अभी भी बहुत कमी है। जब कोई आदमी अपनी बात करता है, वही तो हो रहा है कि आप देखिए कि भाई आज जो है माननीय प्रधान जी ने पसमांदा की बात कही है, अगर उनकी इतनी मोहब्बत है तो वो प्रेसिडेंशियल आर्डर 1950 को वो ख़त्म कर दें, तीन सौ इकतालीस वन खत्म कर दिए। रंगनाथ मिश्रा जी ने लिखा अपने कमीशन की रिपोर्ट में आया है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिमिनेशन है, उसको ख़त्म कर दिया जाए।
ये तमाम चीज़ें जो देखा जाए तो कहीं न कहीं कारपोरेट जगत को, मनुवादी पूंजीवादी तत्वों को, उनको स्ट्रेंथन करने में काम आ रही है। ये सोशलिज्म नहीं है, ये पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी नहीं है, ये पार्ट पार्टिसिपेटिव जो है सोसाइटी नहीं बन पा रही है। जिसकी जितनी संख्या उतनी उसकी भागीदारी होनी चाहिए, लेकिन वो नहीं हो पा रहा है। और बता दूं आपको, वो तो भला हो हमारे बाबा_साहब अंबेडकर का, जिनके बदौलत आज एस सी एस टी जो है उनका बहुत कुछ हुआ है। लेकिन कहीं ना कहीं जो है ई डब्ल्यू एस के नाम पे जो लेटरल एंट्री कर दिया गया। अभी आप रिपोर्ट उठा के देख लीजिए कि बहुत से एस सी एस टी दलित का, ओबीसी का उनका हिस्सा मार दिया गया, क्योंकि उनकी जगह पे ई डब्ल्यू एस वालों को लेकर डाल दिया, लेटरल एंट्री कर दी गई है। आप इसको बोलना पड़ेगा, आवाज़ उठानी पड़ेगी। और हमारे जो एस सी एस टी के या दलित जो भी पार्लियामेंट में उनको आवाज़ उठानी चाहिए कि भाई ये जो है गलत है, ये होना चाहिए, ये मेरा कहना है।
डीजीपी रहे हैं सर, पूरे प्रदेश की बागडोर संभाली है। मैं बड़ी हिमाकत से और माफ़ी के साथ सवाल पूछ रहा हूँ। अब मुझे आपसे सवाल पूछने में बड़ा भय महसूस हो रहा है, आ, कहीं मेरी बात बुरी ना लगे। सर, जब आप इतनी बड़ी पोस्ट पे थे तब आपको ये समाज कल्याण की बात क्यों नहीं याद आई? सेवानिवृत्त के बाद में सर मुहिम चला रहे हैं आप, आखिर क्या कारण है सर ऐसा?
देखिए, आप, आपकी बात बिल्कुल जायज़ है और मैं समझता हूँ कि आपको किसी पर कोई भय नहीं होना चाहिए। ये डेमोक्रेसी है, आपको सवाल पूछने का हक है और हक ही नहीं, आपको पूरा अधिकार है। कहीं ना कहीं जो है मैं गलत हो सकता हूँ, हो सकता है मुझसे गलती हो, मैं उसको स्वीकार करता हूँ, मैं मुझे करने में कोई है नहीं। लेकिन हम अपने सर्विस में सिविल सर्विस कंडक्ट रूल्स या एडमिनिस्ट्रेटिव कांस्टेंट कह लीजिए, प्रशासनिक हमारी बाधाएं होती हैं, हम करते हैं। हमसे जो बन सका हम लोगों ने किया है। हमने तो भाई यही तो बात कह रहा हूँ कि रूल ऑफ लॉ और ड्यू प्रोसेस लॉ के तहत काम होना चाहिए। आज वही चीज़ तो नहीं हो रहा है। कॉन्स्टिट्यूशन को बालाए ताक रख दिया जाता है, मनमानी हो रही है। आप तमाम एडमिनिस्ट्रेटिव जो डिसीजन लिए गए हैं, या आप देखिए कि जितने भी बिल पास हुए हैं, जितने भी एक्ट्स आए हैं, जितने भी ऑर्डिनेंस आए हैं, आप उसको उठा के देखिए कि एक विशेष वर्ग या विशेष किसी न किसी को हिट करने के लिए किया गया है। अब पेनल्टी दिखाई दे रहा है कि इस एक्ट से, इस एक्ट से चाहे 370 हो, चाहे एनसीए हो, सी ए हो, एनआरसी हो, ट्रिपल तलाक हो, कन्वर्जन एक्ट हो, ये तमाम जो एक्ट या ऑर्डिनेंस जो आए हैं, लगता है कि अपरेंटली जो है ये जो है आ, आ, एक विशेष वर्ग को हिट करना है, उनको सप्रेस करना है, उनको दबा के रखना है, उनको डिस्टर्ब करना है। लेकिन आप यूनिफॉर्म सिविल कोड को उठा के पढ़ लीजिए। मैंने कहा कि भाई इसका दस्तावेज आज तक कोई नहीं उसका, उसका नहीं दिया गया, इश्यूज क्या इन्वॉल्व है।
यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने के बाद आप देखिए कि बता दूँ कि मारवाड़ी तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अगर इतना ही दम है तो ओपन डोमेन में लेके आए। ये तमाम जल जंगल जमीन जो है जो आदिवासियों का है वो मैपिंग करने के बाद उनको अपरूट कर दिया जाएगा, बड़े बड़े कारपोरेट घरानों को जंगल जमीन चला जाएगा। आप इसको क्यों नहीं करते? आप कन्वर्जन एक्ट की बात कर रहा हूँ मैं, कन्वर्जन एक्ट जो है जी
सर आप मध्य प्रदेश में रहते हैं और मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार है, मुखर विरोध कर रहे हैं, इसका परिणाम समझ सकते हैं आप क्या हो सकता है?
मैं देखिए सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट में बीजेपी की सरकार है, वहाँ पे भी देखिए मैं कोई पंगा नहीं, मैं तो आपके प्रश्नों को जवाब दे रहा हूँ, आपको कोई भय नहीं होता। मैं तो अपनी एक जो विचार आ रहे हैं मैं आपको बोल रहा हूँ। मैं हम तो ये बात कर रहे हैं कि भाई जो यहाँ का जो सबसे निचला तबका है, जो सबसे गरीब तबका है, मैं किसी विशेष वर्ग जाति की बात नहीं, जो भी विशेष निचला तबका है।
सर एक वीडियो वायरल हो रहा है, एक संत के कार्यक्रम में गए थे, उन्होंने नाम लिया कि भाई तुम कौन हो, कि मैं रोहित, कुछ नाम टाइटल बदला, बोले हाँ केंद्र में और प्रदेश में भाजपा में हो हर ओर और सबके साथ और सबके विश्वास की बात कर रहे हो, वहां पर हजारों और लाखों लोगों के सामने दलितों को, ओबीसी को अपमानित करने का प्रयास किया जा रहा है। सर क्या कहेंगे सर, ये आपके मध्य प्रदेश की घटना है, इसमें पूरे प्रदेश में विरोध हो रहा है सर। आ, लोग अपनी अपनी ढप, अपनी अपनी ढपली अपना राग बजा रहे हैं कि हमारा अपमान कर दिया। क्या ये अपमान इन्हें पचास साठ वर्षों से जो होता आ रहा है वो याद नहीं आ रहा था? आज ही आखिर इनका अहंकार क्यों जागा?
आप देखिए बिल्कुल बात सही कह रहे हैं। मध्य प्रदेश में ये भी घटना जो हुई है हम इसको स्ट्रांगली कंडेम कर रहे हैं। इससे पहले जो है वहाँ पे मैं दलितों पे पेशाब करने की घटना हुई, एक घटना हुई, फिर दूसरी घटना हुई, और उसके साथ साथ में और भी इस तरह की कई घटनाएं हुई जिसका मैं जिक्र नहीं करना चाहता। हमारी जो है बहु बेटियों के
कर दीजिए सर, जब आप मुखर होकर बोल रहे हैं तो बोलिए, लोगों को पता चलना चाहिए।
नहीं नहीं मैं तो बोल ही रहा हूँ, मैं आपके आपकी बात को बढ़ाऊँ, लेकिन मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ, मैं देखिए ऐसा कि जो कुछ बात कही जाएगी वो कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में कही जाएगी। मेरा ये कहना है कि ये इन्हीं गरीबों के साथ, दलितों के साथ, हरिजनों के साथ, आदिवासियों के साथ क्यों होता है? सवाल मैं मैं आपसे कर रहा हूँ। मैं आप किसी में कोई दम है जो सो कॉल्ड अपर कास्ट है या जो है वो कहते हैं कि क्षत्रिय ब्राह्मण है, उस पर कोई माइक लाल पे पेशाब करके दिखाए। हाँ
आदरणीय डीजीपी साहब, जब पांच किलो अनाज लेंगे तो क्या होगा?
हाँ यही तो बात कर रहा हूँ। ये भी तो एक तो कहते हैं ये रबड़ियाँ बांटने की बात हो रही है, फ्री बीज की बात कर रहे हैं। आपने इसको उत्थान करने के लिए मैं बार बार तो यही तो कह रहा हूँ कि शिक्षा के लिए और रोजगार के लिए क्या काम कर रहे हो, महंगाई को रोकने के लिए क्या काम कर रहे हो। आपने इशू पे तो बात नहीं कर रहे हो ना, आपने जीएसटी ने लेकर कमर तोड़ कर रख दिया है, मोनेटाइजेशन किया आपने, नोटबंदी किया हो, उसने कमर तोड़ दिया है। आप आज जो है जो इशूज़ क्या है, इशूज़ ये है कि कॉस्ट सेंसस होना चाहिए, ओल्ड पेंशन स्कीम लागू होनी चाहिए, ईवीएम को बंद करना चाहिए, किसानों का जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस देना चाहिए। उसके साथ साथ लोग कह रहे हैं कि तमाम ऐसे मनुवादी पूंजीवादी तत्व जो सेकुलर पार्टी में आ गए हैं, सेकुलर पार्टियां अपने मनुवादी पूंजीवादी तत्वों को उनको बाहर निकाल दें और उसके साथ साथ फर्दर उनको एंट्री न दें। ये हम नहीं करें हैं, आम जनता बात कर रही है। ईवीएम से चुनाव होगा तो लोग घपला कर, हम ये बात नहीं करें। बड़े बड़े वकील जो सुप्रीम कोर्ट में बैठे वो बात कर रहे हैं, हम ये बात नहीं करें। ओबीसी ये बात कर रहा है कि हमारा कॉन्सेंसस होना चाहिए, हमको सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन चाहिए, हमको बावन परसेंट रिजर्वेशन चाहिए। मैं
आदरणीय डीजीपी साहब, लोगों का कहना यह है कि चाहे पेट्रोल 100 से 200 हो जाए, एक रोटी पाकिस्तान की तरह 50 रुपए की जगह 100 रुपए की बिके, आटे का भाव डबल हो जाए, लेकिन हम भारत की अस्मिता बनाने के लिए हर बार, देश की इज्जत बनाने के लिए हर बार मोदी सरकार को जिताएंगे। और आप कह रहे हैं कि
अब ऐसा है, ऐसा है मनोज जी, क्या
ये सर मैं नहीं कह रहा सर, पब्लिक कह रही है सर।
ठीक है, पब्लिक कह रही, पब्लिक नहीं कह रही है। यही मैं आपसे शुरू में कहा कि ये नैरेटिव जारी किया जाता है, जनता नहीं चाहती है। ये इनके IT cell काम कर रहा है, इस तरह के नैरेटिव जारी किया जाता है। हर चीज़ में पाकिस्तान को ले आते हो आप, बांग्लादेश को क्यों नहीं ले आते हो भाई? आप टर्की क्यों नहीं लाते हो भाई? एक ही मुस्लिम कंट्री को क्यों लेके आते हो? और भी मुस्लिम कंट्रीज तो है पूरे वर्ल्ड में।
वो आंख दिखाता है सर हमको, इसलिए पाकिस्तान को घसीटना पड़ता है सर। अक्सर आतंकी हमले करता है सर। जब
देखिए मनोज जी, मैं बता दूं कि Pakistan is a rogue state. मैं इसको रिपीट कर रहा हूं मैं, Pakistan is a rogue state, Pakistan is a failed state. We don't have respect for Pakistan, number one. Pakistan को हम जो है कभी लाइक नहीं करते। हम पाकिस्तान के पार्टीशन के हम हमेशा से ख़िलाफ़ रहे हैं। और पाकिस्तान बनाने वाले, मैं बता दूं आपको, ये कहने को अपरेंटली जो जिन्ना ने और मुस्लिम ने बनाया, लेकिन उसके साथ साथ मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूं कि हिंदू महासभा और उस ज़माने के तमाम लीडर्स भी उतने ही जिम्मेदार हैं जितना कि जिन्ना है। आप इतिहास को उठा कर पढ़िए, हमारे कैसे नहीं होगा। हाँ, तो आप व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से बाहर निकलिए, वही तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ कि आप उससे बाहर निकलिए और आप पाकिस्तान पाकिस्तान और मंदिर मस्जिद मंदिर मस्जिद से जो है गरीबों का भला नहीं होगा। मैं आपको बता दूं, मैं आप साइंस आपने हम अभी मैं अभी मैं स्टेटमेंट दे के आ रहा हूँ मैं कि भारत का भला होगा जो है साइंटिफिक टेम्परामेंट्स होगा, साइंटिफिक नॉलेज से होगा, साइंटिफिक उड़ान से होगा। हमको हर चीज़ में जो आज जो है मॉडर्न जो साइंस है, टेक्नोलॉजी है, उसको हमें ग्रहण करने की बात करना है। हमको इससे जो है मंदिर मस्जिद से कुछ नहीं मिलने वाला है। ये पर्सनल मामला है, लोग अपने पर्सनल तक रखें। ये मैं बता दूं मैं आपको, अगर भारत का भला चाहते हो, भारत का भला चाहते हो तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करो, उच्च क्वालिटी शिक्षा की बात करो, जो मैं शुरू में आपसे मैंने कहा मैंने और अभी भी रिपीट कर रहा हूं मैं।
आप हर चीज़ में जो है पाकिस्तान, हिंदू, मुस्लिम, मंदिर, मस्जिद, अरे यार रबिश नॉनसेंस, इससे कहीं किसी का पेट भरने वाला है यार। तुम मुद्दे पे क्यों नहीं आते हो? तुम महँगाई की क्यों नहीं बात करते हो? रोजगार की क्यों नहीं बात करते हो? शिक्षा की क्यों नहीं बात करते हो? हेल्थ की क्यों नहीं बात करते हो? पर कैपिटा इनकम क्यों, हमारा पर कैपिटा इनकम क्यों नहीं बढ़ा, ये बताओ हमको। मेरा सवाल ये है कि गरीब जो गरीब क्यों होता चला गया, गरीब गरीब से गरीब, गरीब से गरीब होता क्यों चला गया, जो अमीर है अमीर से अमीर अमीर होता क्यों चला गया? मेरा सवाल ये है, आप ये बताइए मुझको। हमें टाटा अंबानी और बिरला अंबानी से से क्या देना? हमें बताइए, जो मजदूर जो आते झाड़ू लगा रहा है तो उसका बाप भी झाड़ू लगाए, वो भी झाड़ू लगा रहा है, उसका आने वाली जनरेशन झाड़ू लगाएगी, उसकी कब सुधार होगा? जो आदमी गटर में गिर के साफ कर रहा है, गैस से मर जा रहा है, वही क्यों साफ करे, दूसरे क्यों नहीं साफ करते? जो बाल काट रहा है वो हमेशा जिंदगी भर बाल काटता रहा है। हाँ, मेरा सवाल आपसे ये है, आप ये बताइए ना।
सर, छोटा सा सवाल आ, मैं आपसे पूछूँगा। हमारे बीच में आदरणीय पूर्व डीजीपी साहब हैं और बहुत ही विद्वान शख्सियत हैं, आपको बातों से लग रहा होगा। आदरणीय एक दोस्त थे मेरे जर्नलिस्ट, उन्होंने बताया कि भारत का अगर आ, नाम इंडिया अगर हटाकर भारत रखा जाएगा दस्तावेजों में तो मात्र चौबीस हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे सर। इस पर आप क्या कहना चाह रहे हैं? मतलब कुल चौबीस हजार करोड़ रुपए ही तो खर्च हो रहे हैं सर, बदल जाने दीजिए नाम, अच्छा है, मोदी जी का मन रहेगा। और पाँच सौ कुछ जो member parliament, member of parliament से लोकसभा, राज्यसभा और सर हमारे मुख्यमंत्री प्रदेशों के सभी लोग स्वीकृति देने को तैयार हैं, तो आखिर ये विरोध किस बात का हो रहा है?
हम तो आपसे ये कहें कि ये चौबीस हज़ार को जो है पूरा पूरा मंदिर बनाने पर लगा दीजिए, इसको यूनिवर्सिटी का बना दीजिए। एक यूनिवर्सिटी को इस्टेब्लिश करने के लिए पाँच करोड़ लगता है, चौबीस हज़ार करोड़ में कितनी हमारी यूनिवर्सिटी बन जाएगी? मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ मैं। और ये उस जगह पे होना चाहिए जो हमारे भारत में एक सौ एक नब्बे से एक सौ दस डिस्ट्रिक्ट जो है बहुत पॉवर्टी स्ट्रिकन है, बहुत गरीबी है, और वो भी जो वहाँ पे एस सी एस टी बाहुल्य हो, वहाँ पे आप यूनिवर्सिटी, वहाँ पे आई I am, वहाँ पे जो है मैनेजमेंट के स्कूल, वहाँ पे जो है मेडिकल कॉलेज क्यों नहीं खोलना चाहते हैं? आप ये जितनी भी बातें कर रहे हैं भारत भारत, हमें भारत से, हम तो भारत हमारे दिल में है। मैं आपको आपकी बात को यहीं पे रखता हूँ, बढ़ाते हुए बात कर रहा हूँ मैं। अभी पिछले दिनों एक नारा दिया गया था, घर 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 तिरंगा। अरे भाई तिरंगा तो हमारे दिल में है यार। जो तिरंगे की तुम बात आपको आप बात कर रहे हो, जो पोस्टर फ्लैग की बात, तमाम उन नेताओं के फोटो लगाए गए, जे उन सबके लगाए गए, लेकिन किसी ने राम प्रसाद बिस्मिल की, अशफाकुल्ला खां की बात नहीं कही, किसी ने जो है आप देखा है चंद्रशेखर आज़ाद की बात नहीं कही। आप उठा के देख लीजिए, चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो कांग्रेस, बीजेपी, सभी लोग हैं, किसी ने तिरंगे पे, किसी ने फ्लैग पे, सभी नेताओं ने अपना अपना प्रमोशन किया, लेकिन किसी ने जो है रानी लक्ष्मीबाई की बात नहीं, किसी ने बाबा साहेब अंबेडकर और हसरत मोहानी की बात नहीं कही, किसी ने जो है अपने महात्मा गांधी और खान अब्दुल गफ्फार खान की बात नहीं कही। हम तो ये तो कुछ नहीं कहेंगे, उनकी बदौलत जो है आज भारत भारत है और हम उनको सल्यूट करते हैं। और हमारी तरफ से नहीं, पूरा भारत नहीं, भारत की तो बात नहीं करता, पूरा विश्व उनको सल्यूट करता है। और उसके साथ साथ मैं बता दूं कि उनके साथी अली हुसैन आसिम बिहारी, उनको भी याद करना चाहिए जिसको लोगों ने इग्नोर किया। हम बाबा साहब के बदौलत आज हम ये बात कह रहे हैं, वरना मेरी अगर बाबा साहब नहीं होते तो मेरी जुबान पे ताला लग जाता। ये उनका दिया हुआ आर्टिकल 19 है, अनुच्छेद जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का उन्नीस उनका दिया हुआ है, पच्चीस छब्बीस उनका दिया हुआ है, अट्ठाईस उनका दिया हुआ है, बत्तीस आर्टिकल उनका दिया हुआ है। उनके बदौलत हम खुल के बोल रहे हैं, वरना नहीं तो ये होता कि हम आज गुलाम होते, और ये जो कुछ भी कर रहे हैं हमको गुलाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
सुना है बाबा साहब पर बहुत सारी डिग्रियां थी सर।
मैं ही आपसे पूछता हूं कि आप बताइए कि भारत में या भारत से बाहर के लोग कितने लोगों के पास बाबा साहब के बराबर डिग्रियां थी, आप ही बता दीजिए मुझको। मैं आपसे सवाल कर रहा हूं, मैं भारत बाबा से पढ़ा लिखा कोई आज भारत में कोई है, दुनिया में कोई है? तो हमारे लिए बाबा साहब यहाँ पे हैं, मेरे सर पे हैं, सर्वोपरि हैं, हाईएस्ट हैं। हम उनको एक बार नहीं 500, हमारी आने वाली जनरेशन भी पाँच सौ बार, पाँच हज़ार बार सल्यूट करेगी, उनका कर्जा नहीं उतर पाएगा। हम यहाँ पे ज़मीन पे बैठे हुए हैं, जैसे हम कह रहे हैं कि सर सैयद अहमद खान के आपने कहा कि यूनिवर्सिटी में बैठे हुए हैं, तो हम सर सैयद अहमद का सल्यूट करते हैं।
सर एक
मैं तो आप ही के माध्यम से उनको भी भारत रत्न देने की मांग करता हूँ। मैं
सर एक आखिरी सवाल मैं पूछूंगा सर, आप बहुत शानदार वक्ता हैं सर और मैं तो अदना सा हूं सर आपके सामने।
नहीं पूछिए।
सर क्या इसका औचित्य है और दूरगामी परिणाम राष्ट्रीय स्तर पर देश की संप्रभुत्ता और अखंडता पर नहीं आएगी, जहां दक्षिणपंथीय प्रदेशों में हिंदी का विरोध है, वह चाहते हैं कि इंडिया ही नाम रहे। क्या उग्र प्रदर्शन के आसार नजर आ रहे हैं सर?
मैं आपको बता दूं मनोज जी कि हिंदी जो है हमारी नेशनल लैंग्वेज नहीं है, ये ऑफिशियल लैंग्वेज। ज़रा इसको डिफरेंस को ज़रा समझ लीजिए।
राष्ट्रीय भाषा सुनते आए हैं सर हम,
नहीं आप सुनते आ रहे होंगे मैं जो बात कर रहा हूँ,
किताबों में भी बहुत सी जगह देखा है, स्कूल में पढ़ाते थे राष्ट्रीय भाषा हिंदी है सर।
यही तो गलत हो रहा है ना कि जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि संविधान बचेगा तो हम बचेंगे, हम रहेंगे ना हम गुलाम हो जाएंगे। संविधान सर्वोपरि है। जब उसमें लिख दिया है कि we the people of India, हम सब भारत के हिंदी में, तो इसमें कोई विरोधाभास और कहीं पे कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, ये जानबूझ के कंट्रोवर्सी की गई है। दूसरा आपका सवाल कि क्या भारत दक्षिण के जो हमारे राज्य हैं वो करेंगे, क्योंकि उनका भी क्वेश्चन है, इनका काम ही जो जो सत्ता में लोग बैठे हुए हैं वो विरोधाभास खोजते हैं, निकालते हैं और लड़ाने का काम करते हैं।
हमें समरसता की बात करनी चाहिए, हमें आपसदारी की बात करनी चाहिए, हमें साझी विरासत की बात करनी चाहिए। हर वो काम करना चाहिए जिससे कि हमारा एरिया ऑफ कॉन्सेंसस डेवलप हो, हम एक दूसरे से गले मिले। हर ये काम करते हैं जिससे कि लोग लोग दूसरे बटे, एक दूसरे की बुराई करें, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। मैं बार बार आपसे रिपोर्ट कर अनुरोध कर रहा हूँ, मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि बाबा साहब और बाबा साहब अम्बेडकर का, बाबा साहब का संविधान सर्वोपरि है और उससे जो है उसको बचाने के लिए हम सबको पूरी कोशिश करनी चाहिए और उससे कोई छेड़छाड़ होगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। और भारत और इंडिया में कोई इसी प्रकार का कोई विरोधाभास या कंट्रडिक्शन नहीं है, सेम है। ये कंट्रोवर्सी क्रिएट किया गया है। इससे भारत की जो है नेशनल इंटीग्रिटी, जो हमारी एकता है, जो अनेकता में एकता है, इस पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा, इसके दूरगामी परिणाम होंगे।
तो साथियों, ये थे मेरे साथ में MW अंसारी साहब, जो पूर्व सेवानिवृत्त डीजीपी रहे हैं और आपने बहुत कम शब्दों में बहुत बड़ी बात कहने का प्रयास किया है। मैं हूं अक्सनिगार सहाफ़ी, ताला तहजीब और तरबियत की नगरी अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से। जिन भी सज्जनों को ये वीडियो अच्छा लगा हो कृपया इसको साझा करें, सब्सक्राइब कर हमारा मनोबल बढ़ाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जिंदाबाद।